Sabak no 24, Dil Na Dhuke. मुझे बचपन की बहुत सारी बातें आज भी याद हैं। मुझे याद है कि मेरी अम्मी तरह-तरह के मज़ेदार खाने पकाती थी और हम सब बड़े शौक से खाते थे। मैं एक रोज़ क्रिकेट खेलकर घर आया। मैं बहुत थका हुआ था। हाथ मुंह धोकर बैठा ही था कि अब्बू भी ऑफिस से आ गए। अम्मी ने एक ट्रे में चाय और टोस्ट लाकर मेज़ पर रख दिए। मैंने एक टोस्ट उठाया, लेकिन वो थोड़ा सा जला हुआ था। मैंने उसे बड़ी मुश्किल से खाया। गौर से देखने पर मालूम हुआ कि प्लेट के सारे टोस्ट ऐसे ही हैं। कुछ देर बाद क्या देखता हूँ कि अब्बू ने वो प्लेट अपने सामने रख ली और मज़े लेकर टोस्ट खा रहे हैं। आमतौर पर वो जितने टोस्ट खाते थे, आज इससे कुछ ज़्यादा ही खा गए। चाय के बाद मैं अपनी मेज़ पर पढ़ाई करने के लिए बैठ गया, लेकिन पढ़ाई में तबीयत नहीं लग रही थी। मैं ताजुब कर रहा था कि अब्बू को जले हुए टोस्ट मज़ेदार क्यों लगे। इतने में अब्बू अम्मी की बातें सुनाई दी। अम्मी कह रही थी, आज मेरी गलती से टोस्ट जल गए। बेटे मोन्नस ने सिर्फ एक टोस्ट खाया, आपको भी वो बदमज़ा लगे होंगे। फिर अब्बू की आवाज़ आई, वो नरमी से बोल रहे थे, टोस्ट बदमज़ा कहाँ थे, अच्छे थे, वैसे भी मुझे जले हुए टोस्ट पसंद है। मैं सोचने लगा, भला जले हुए टोस्ट भी किसी को पसंद आते हैं? फिर अब्बू ने ऐसा क्यों कहा? अब्बू अपने कमरे में चले गए, मैं भी इनके कमरे में पहुंचा। अब्बू कुछ लिखने में मसरूफ थे। मैंने सलाम किया और उनकी कुर्सी के पास जाकर खड़ा हो गया। अब्बू ने सलाम का जवाब दिया और मुस्कुराकर पूछा, क्या बात है? अब्बू, क्या आपको जले हुए टोस्ट पसंद है? मेरे इस सवाल पर उन्होंने हैरत से कहा, तुमसे किसने कहा? मैंने उन्हें बताया कि मैं उनकी बातें सुन चुका हूँ। अब्बू ने मुझे मोहब्बत से अपने पास दूसरी कुर्सी पर बिठा लिया और कहने लगे, बेटा, तुम्हारी अम्मी दिन भर हमारी खातिर कितने काम करती है, आज किसी वजह से टोस्ट जल गए होंगे, वो खुद भी परेशान है। तुमने सिर्फ एक टोस्ट खाया, अगर मैं भी ऐसा करता तो वो और ज़्यादा शर्मिंदा होती, इसलिए मैंने उन्हें खुशी से खा लिया।
अब्बू के कमरे से निकलते हुए मैं सोच रहा था, मेरे अब्बू और अम्मी कितना ख्याल रखते हैं कि एक दूसरे का दिल ना दुखे।